पाँच्वाँ पाठ कविता का शीर्शक है थोड़ी धर्ती पाऊँ बहुत दिनों से सोच रहा था थोड़ी धर्ती पाऊँ उस धर्ती में बाग बगीचा जो हो सके लगाऊँ खिले फूल फल चडियां बोलें प्यारी खुश्बू डोले ताजी हवा जलाशय में अपना हर अंग भिगोले लेकिन एक इंच धर्ती भी कहीं नहीं मिल पाई एक पेड भी नहीं कहे जो मुझको अपना भाई हो सकता है पास तुम्हारे अपनी कुछ धर्ती हो फूल फलों से लदे बगीचे और अपनी धर्ती हो हो सकता है छोटी सी क्यारी हो महकर ही हो छोटी सी खेती हो जो फसलों में दहकर ही हो हो सकता है कहीं शांत चौपाए घूम रहे हो हो सकता है कहीं सहन में पक्षी जूम रहे हो तो विनती है यही कभी मत उस दुनिया को खोना पेड़ों को मत कटने देना मत चड़ियों को रोना एक एक पत्ती पर हम सब के सपने सोते हैं शाखें कटने पर वे भोले शिशूं सा रोते हैं पेड़ों के संग बढ़ना सीखो पेड़ों के संग खिलना पेड़ों के संग संग इतराना पेड़ों के संग हिलना और पेड दुनिया को हरा भरा रखते हैं, नहीं समझते जो दुशकर्मों का वेफल चकते हैं, आज सभ्यता वहशी बन, पेडों को काट रही है, जहर फेफडों में भरकर हम सब को बांट रही है, कवी, सर्वेश्वर दयाल सक्सेना, अभ्यास, शब्दार्थ, जलाशे, अर्थात तालाब या जील आदी, दुशकर्म, अर्थात बुरा काम, दहकना, अर्थात आग की लप्टें उठना, अंग, अर्थात भाग या हिस्सा या शरीर के हाथ पाउं आदी, वहशी, अर्थात असभ्य, सहन, अर्थात आंगन, शिशु, अर्थात बालक, विनती, अर्थात प्रार्थना, एक, कविता संबंधी प्रश्न, क, कवी, बाग भगीचा क्यों लगाना चाहता है, ख, कविता में कवी की क्या विनती है, ग, कवी क्यों कह रहा है कि आज सभ्यता वहशी बन पेड़ों को काट रही है, इस पर अपने विचार लिखो, घ, कविता की इस पंक्ति पर ध्यान दो, बच्चे और पेड़ दुनिया को हरा भरा रखते हैं, अब तुम यह बताओ, कि पेड़ों और बच्चों में क्या कुछ समानता है, उसे अपने ढंग से लिखो, दो, कैसी लगी कविता, कविता पढ़ो और जवाब दो, क, कविता की कौन सी पंक्तियां सबसे अच्छी लगी, ख, वे पंक्तियां क्यों अच्छी लगी, तीन, बादचीत, यहां एक लकड़ारे और एक बच्ची की बादचीत दी गई है, इसे अपनी समझ से पूरा करो, बच्ची, ओ भाईया, आप इस पेड़ को क्यों काट रहे हो, लकड़ारा, यह तो मेरा काम है, बच्ची, पर यह तो गलत है, लकड़ारा, यह कैसे गलत है, इसी से तो मेरे परिवार का भरन पोशन होता है, आगे स्वयम पूरा करो, चार, बाग भगीचा, क, तुम पेड़ों को बचाने के लिए क्या कुछ कर सकते हो, बताओ, ख, कविता में कवि ने बगीचे के बारे में बहुत कुछ बताया है, बताओ, इन चीजों में से कौन सी चीजें बगीचे में होंगी, कार, फूल, क्यारियां, चिडियां, सडक, फल, खेत, तालाब, कारखाने, पेड, कुर्सी, कागज, पत्ता, टहनी, यह भी करो, क, तुम्हारे घर के पास कौन-कौन से पेड़ पौधे, पशुपक्षी, आम्तोर पर नजर आते हैं, उनकी सूची बनाओ, ख, अपने आस-पास पता करके, ऐसे किसी व्यक्ति से बात करो, जिसने कोई पेड़ या पौधा लगाया है, उससे पूछ कर, यह जानकारियां प्राप्त करो, पेड़ पौधे का नाम कब लगाया था, देख भाल की या नहीं, क्या वह पेड़ या पौधा अब भी मौजूद है? 6. खोजबीन हमारे देश में पुराने समय से ही पेड़ पौधों को लगाने और उन्हें कटने से बचाने की परंपरा रही है, कई बार लोगों ने मिलकर पेड़ों को बचाने के लिए आंदोलन भी किया, ऐसे ही किसी आंदोलन के बारे में जानकारी कठी करके कौपी में लिखो, इसके लिए तुम्हें पुस्तकाले, समाजार पत्रों, पत्रिकाओं, शिक्षिका या माता-पिता और इंटरनेट से भी सहायता मिल सकती है, साथ, इन शब्दों के समान अर्थवाले कुछ शब्दों को लिखो, धर्ती, चडिया, हवा, पेड, दुनिया, आठ, जंगल, पेड़ पौधों और प्रकृति से सम्बंधित कुछ कविताओं के बारे में जानकारी प्राप्त करो, जंगल शीर्शक से दी गई कविता को पढ़ो और अपने दोस्तों को सुनाओं,